नमस्कार, VKBNews की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। भाजपा नेता मोहित कंबोज ने आरोप लगाया है कि बीएमसी कमिश्नर इकबाल सिंह चहल ने विदेशों में काफी संपत्ति जमा की है। वहीं भाजपा विधायक अमित साटम के अनुसार बीएमसी आयुक्त के एक रिश्तेदार ने गायक सोनू निगम से निःशुल्क शो करने को कहा है। इनकार करने पर नोटिस भेजे जाने और तोड़फोड़ की धमकी दी है। तो गिरगांव चौपाटी इनकाउंटर में शामिल पुलिसकर्मी एक अतिरिक्त इंक्रीमेंट के फैसले से खुश है। पहले उन्हें पदोन्नति देने की बात कही गई थी। उधर दिशा सालियान के माता पिता ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को पत्र लिखकर न्याय की मांग की है। इसी बीच मुख्यमंत्री uddhav thackeray ने कहा कि अगर आप मुझे सत्ता में आने के लिए जेल में डालना चाहते हैं तो डाल दे, लेकिन दुराचारी व्यवहार में शामिल न करें। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
भाजपा ने देश की सबसे अमीर महानगर पालिका बीएमसी के कमिश्नर इकबाल सिंह चहल पर निशाना साधा है। भाजपा नेता मोहित कंबोज ने आरोप लगाया है कि बीएमसी कमिश्नर इकबाल सिंह चहल ने विदेशों में काफी संपत्ति जमा की है। वे आने वाले दिनों में इससे संबंधित सबूतों वाली फाइल जांच एजेंसी को सौंपेंगे। मोहित कंबोज ने कहा कि maharashtra की ठाकरे सरकार के आंख के तारे इकबाल सिंह चहल बीते 2 साल से सुर्खियों में है। इस बार वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की नोटिस की वजह से चर्चा का केंद्र बने हुए हैं। मुंबई इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बीएमसी कमिश्नर को 10 मार्च को नोटिस भेजा था। कंबोज ने कहा कि मुंबई और maharashtra की जनता के लिए ये भी जानना जरूरी है कि यशवंत जाधव के भ्रष्टाचार में बीएमसी कमिश्नर इकबाल सिंह चहल किस हद तक शामिल थे। कंबोज ने कहा कि bjp विधायक अमित साटम फिलहाल बीएमसी के भ्रष्टाचार पर 15 दिन में एक किताब प्रकाशित करने जा रहे हैं। इसमें नगरपालिका में 2 साल के दौरान हुए भ्रष्टाचार का लेखा जोखा होगा। कंबोज ने कहा कि इस जांच को सिर्फ यशवंत जाधव तक ही सीमित नहीं होना चाहिए, बल्कि इसमें शामिल सभी अधिकारियों की जांच होनी चाहिए ताकि उनका भ्रष्टाचार बाहर आ सके और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सके। मोहित कंबोज ने यह भी कहा है कि आयकर विभाग से मेरा सवाल ये है कि सिर्फ नेता की ही जांच क्यों की जाती है, नौकरशाहों और अन्य लोगों से भी पूछताछ की जानी चाहिए। maharashtra में भारतीय जनता पार्टी के विधायक अमित साटम का एक दावा बीएमसी के लिए परेशानी का बड़ा कारण बन सकता है। दावे के अनुसार गायक सोनू निगम ने शिकायत की है कि बृहन मुंबई महानगर पालिका के आयुक्त IS चहल के एक रिश्तेदार ने उनसे निःशुल्क शो आयोजित करने को कहा है। कहा गया है कि ऐसा नहीं करने पर उन्हें नोटिस भेजा जाएगा तथा तोड़फोड़ की गतिविधि को अंजाम दिया जाएगा। विपक्षी दल के विधायक ने राज्य सरकार से मामले की कार्रवाई की मांग की है।
साटम ने विधानसभा में इस मुद्दे को उठाया है और कहा कि सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए तथा राजेंद्र और इकबाल सिंह चहल के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। विधान परिसर में भी पत्रकारों से बातचीत के दौरान भाजपा विधायक ने आरोप को दोहराया है। उन्होंने कहा कि IAS चहल के चचेरे भाई राजेंद्र ने सोनू निगम से कुछ शो मुफ्त करने का अनुरोध किया, लेकिन गायक ने मना किया तो उन्हें फोन पर अपशब्द कहे गए और धमकाया गया। फिलहाल बीएमसी कमिश्नर के ऊपर सरकार कोई कार्रवाई करेगी या नहीं, इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई है। मामले ने अगर तुल पकड़ा तो बीएमसी के लिए परेशानी खड़ी हो सकती है, क्योंकि प्रशासनिक स्तर पर अधिकारियों का गला फंसा तो बचाने के लिए राजनीतिक चेहरे सामने आ सकते हैं और चुनाव के इस दौर में हल्की चिंगारी भी बड़ा विस्फोट का कारण बन सकती है। पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख ने गिरगांव चौपाटी एनकाउंटर में शामिल को एक अतिरिक्त प्रमोशन देने की घोषणा की थी। अब पिछले सप्ताह maharashtra सरकार ने जो आदेश निकाला उसमें प्रमोशन न देकर उस एनकाउंटर में शामिल हर पुलिसकर्मी को एक अतिरिक्त इंक्रीमेंट देने का फैसला किया गया है। हैरत यह है कि प्रमोशन के बदले इंक्रीमेंट देने के फैसले से उस एनकाउंटर में शामिल ज्यादातर पुलिसकर्मी खुश हैं। एक अधिकारी के अनुसार गिरगांव एनकाउंटर में कुल 16 पुलिसकर्मी शामिल थे। इनमें 8 पुलिसकर्मी रिटायर हो चुके हैं, 3 अगले 2 से 3 महीने में रिटायर हो जाएंगे। इसलिए सरकार की 2 साल पहले प्रमोशन की घोषणा के बावजूद रिटायर हो जाने के वजह से इन्हें प्रमोशन मिलता ही नहीं है। स्वाभाविक है, उन्हें इस कारण आर्थिक फायदा भी नहीं मिलता। लिहाजा maharashtra सरकार ने इसके बदले फैसला किया है कि 26/11/2008 के दिन से गिरगांव एनकाउंटर में शामिल सभी पुलिसकर्मियों को एक अतिरिक्त इंक्रीमेंट दिया जाएगा, यानी 14 साल का एरियर। इससे हर पुलिसकर्मी को उसकी पोस्ट के हिसाब से अच्छा खासा रुपया मिलेगा। जो रिटायर हो गए हैं उन्हें भी। इस वक्त यदि कोई इंस्पेक्टर रैंक के पद पर है तो उसके अकाउंट में कम से कम 10 लाख रुपए एरियर के रूप में जरूर ट्रांसफर होंगे। गिरगांव एनकाउंटर में बहादुर assistant sub inspector Tukaram Omble भी शामिल हैं, जो उसमें शहीद हो गए थे। केंद्र सरकार ने उन्हें मरणोपरांत अशोक चक्र दिया। उनकी बेटी भारती ओमले को क्लास 1 ऑफिसर की नौकरी दी और परिवार को एक पेट्रोल पंप भी दिया था। दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व प्रबंधक दिशा सालियान के माता पिता ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने अपनी बेटी की मौत के बारे में झूठी खबरें फैलाने और परिवार को बदनाम करने के आरोप में केंद्रीय मंत्री नारायण राणे, उनके बेटे तथा विधायक नितेश राणे और अन्य के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। दिशा के पिता सतीश सालियान और मां वसंती ने कहा कि यदि उन्हें न्याय नहीं मिला तो उनके पास आत्महत्या के अलावा कोई विकल्प नहीं बचेगा। सतीश और वसंती सलियान ने राष्ट्रपति को एक पत्र लिखकर भाजपा नेता राणे और उनके बेटे द्वारा किए जा रहे उत्पीड़न को रोकने का आग्रह किया। राणे और उनके बेटे नितेश के खिलाफ दिशा के बारे में कथित रूप से मानहानिकारक टिप्पणी करने और गलत जानकारी फैलाने के आरोप में मामला दर्ज किया गया। दिशा सालियान ने 8 जून 2020 को उपनगरीय मलाड में एक ऊंची इमारत से कूदकर कथित तौर पर आत्महत्या कर ली थी। इसके 6 दिन बाद सुशांत सिंह राजपूत का शव बांद्रा में उनके अपार्टमेंट के कमरे में लटका पाया गया था। पत्र में राष्ट्रपति को सूचित किया गया है कि उनकी बेटी की मृत्यु के बाद सोशल मीडिया पर सक्रिय कुछ लोगों ने घटना को राजपूत की मौत से जोड़ना शुरू कर दिया था और समाचार चैनल व सोशल मीडिया पर काल्पनिक तथा तथ्यात्मक रूप से गलत जानकारी फैलानी शुरू कर दी थी।
मुख्यमंत्री uddhav thackeray ने bjp के भ्रष्टाचार के आरोपों और महाविकास आघाड़ी सरकार, उनके नेता और उनके परिवार को बदनाम करने के लिए विभिन्न केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई पर भी सवाल उठाया है। ठाकरे ने कहा कि मैं इन हथकंडों से नहीं डरता। अगर आप मुझे सत्ता में आने के लिए जेल में डालना चाहते हैं तो डाल दे, लेकिन सत्ता हथियाने के लिए इस तरह के दुराचारी व्यवहार में शामिल न हो। हमें या हमारे परिवार के सदस्यों को परेशान न करें। हमने कभी आपके परिवार के सदस्यों को परेशान नहीं किया है। कोविड-19 महामारी, मंत्री नवाब मलिक और अन्य के प्रकरण के दौरान बृहन मुंबई नगर निगम में विपक्ष के भ्रष्टाचार के आरोपों के अपने तीखे जवाब में ठाकरे ने bjp के आरोपों का खंडन किया है। उन्होंने कहा कि कोविड प्रबंधन के मुंबई मॉडल का विश्व स्तर पर स्वागत किया गया है और विपक्ष का स्वागत है कि वो किसी भी चूक को इंगित करे जिसे ठीक किया जा सकता है। मुख्यमंत्री ने मलिक और एमवीए को सामान्य रूप से माफिया डॉन दाऊद इब्राहिम के साथ जोड़ने और चुनाव में भगोड़े के नाम का उपयोग करने के लिए विपक्ष पर कड़ी नाराजगी जताई। उन्होंने याद किया कि कैसे राज्य के पूर्व गृह मंत्री गोपीनाथ मुंडे ने दाऊद को वापस लाने का वादा किया था, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। ठाकरे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लिए बिना पूछा कि अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने al Qaeda leader Osama bin Laden को मारने के लिए अपने कमांडो को पाकिस्तान भेजकर हिम्मत दिखाई, दाऊद से निपटने के लिए समान साहस क्यों नहीं दिखाया गया।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
रोड रेज मामले में कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई के दौरान सिद्धू को फटकार भी लगाई। तो कर्नाटक से उठा हिजाब विवाद अब मध्य प्रदेश के सागर पहुंच गया है। यहाँ पर एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं मद्रास हाई कोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा कि अगर भगवान भी सार्वजनिक जमीन पर कब्जा करते हैं तो कोर्ट इस तरह के अतिक्रमण को भी हटाने का आदेश देगा। इसी बीच केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने बताया कि सरकार फर्जी वोटिंग को रोकने के लिए आधार को मतदाता सूची से जोड़ने पर विचार कर रही है। तो उधर उत्तर प्रदेश में केशव प्रसाद मौर्य को फिर उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। कौशाम्बी जिले की सिराथू सीट से मिली हार भी मौर्य के सियासी कद को कम नहीं कर सकी। देश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
रोड रेज मामले में कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई के दौरान सिद्धू को फटकार भी लगाई। कोर्ट ने कहा कि सिद्धू की ओर से 1988 के रोड रेज मामले में समीक्षा याचिकाओं के समय पर सवाल उठाना उचित नहीं था, जबकि वह इस मामले में 4 साल तक पेश नहीं हुए थे। सितंबर 2018 में पीड़ितों की ओर से दायर की गई समीक्षा याचिका पर पहली बार नोटिस जारी की गई थी। सिद्धू ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि 1988 के रोड रेज मामले में उन्हें दी गई सजा की समीक्षा से संबंधित मामले में नोटिस का दायरा बढ़ाने की मांग करने वाली याचिका प्रक्रिया का दुरुपयोग है। मामले में शीर्ष अदालत ने मई 2018 में सिद्धू को 65 वर्षीय बुजुर्ग को स्वेच्छा से चोट पहुंचाने के अपराध का दोषी ठहराया था। हालांकि उसने सिद्धू को जेल की सजा नहीं सुनाई थी और उन पर 1000 रुपये का जुर्माना लगाया था। न्यायमूर्ति AM Khanwilkar और न्यायमूर्ति SK Kaul की पीठ ने पहले सिद्धू से उस याचिका पर जवाब दाखिल करने को कहा था, जिसमें कहा गया है कि मामले में उनकी सजा केवल स्वेच्छा से चोट पहुंचाने के छोटे अपराध के लिए नहीं होनी चाहिए थी। फैसला सुरक्षित रखते हुए न्यायमूर्ति AM Khanwilkar और संजय किशन कौल की पीठ ने कहा कि इस मामले का चुनाव से कोई लेना देना नहीं है। जब आप नोटिस जारी होने के बावजूद हाजिर नहीं होते हैं तो आपकी ओर से टिप्पणी करना उचित नहीं है। कर्नाटक से उठा हिजाब विवाद अब मध्य प्रदेश के सागर पहुंच गया है। यहाँ पर एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में एक छात्रा हिजाब पहनकर क्लासरूम में नमाज पढ़ रही है। वायरल वीडियो डॉक्टर हरि सिंह गौर केंद्रीय विश्वविद्यालय का बताया जा रहा है। वीडियो सामने आने के बाद हिंदू संगठनों ने विरोध जताया है। जानकारी के अनुसार शुक्रवार को यह मामला सामने आया। बताया जा रहा है कि फाइनल ईयर की एक छात्रा हिजाब पहनकर क्लासरूम में नमाज पढ़ रही थी। उसी दौरान किसी ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। इसके बाद हिंदू जागरण मंच ने आपत्ति जताते हुए हंगामा किया और विश्वविद्यालय प्रशासन से पूरे मामले पर संज्ञान लेने की मांग की है। हिजाब पहनकर क्लासरूम में नमाज अदा करने वाली छात्रा डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में BSc BEd की फाइनल ईयर की स्टूडेंट है। वह हर दिन हिजाब और बुर्का पहनकर क्लास आती है। जानकारी के अनुसार वह मूल रूप से दमोह की रहने वाली है। उसका वीडियो सामने आने के बाद मामले ने तूल पकड़ लिया है। विश्वविद्यालय प्रशासन का कहना है कि फिलहाल हमारे विश्वविद्यालय में कोई ड्रेस कोड लागू नहीं है। बावजूद इसके एक शिक्षण संस्थान में नैतिक ड्रेस पहनकर आना जरूरी है। फिलहाल वीडियो की जांच जारी है। जांच के बाद ही आगे की कार्रवाई की जाएगी। अगर भगवान भी सार्वजनिक जमीन पर कब्जा करते हैं तो कोर्ट इस तरह के अतिक्रमण को भी हटाने का आदेश देगा। मद्रास हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि यह करना इसलिए जरूरी है ताकि लोगों का कानून में विश्वास बना रहे और सार्वजनिक जमीन पर कब्जा न करे। न्यायमूर्ति आनंद वेंकटेश ने नमक्कल मंदिर की एक अपील को खारिज करते हुए यह टिप्पणी उनके लिए की जिन्होंने सार्वजनिक सड़क पर अतिक्रमण किया है। न्यायाधीश ने फैसले में कहा कि अदालतों को भगवान के नाम पर अतिक्रमण और मंदिर का निर्माण करके धोखा नहीं दिया जा सकता। अपील को खारिज करते हुए न्यायमूर्ति आनंद वेंकटेश ने कहा कि इस अदालत के विचार में जो कोई भी सार्वजनिक सड़क पर अतिक्रमण करने का अवैध काम करता है, भले ही वह एक मंदिर हो, उसे ऐसा करने से रोका जाना चाहिए, वह अवैध है। कोर्ट ने कहा कि यदि सार्वजनिक सड़क पर कोई ऐसा निर्माण होता है जिससे जनता को दिक्कत होती है तो ऐसे निर्माण को हटाया जाना चाहिए। न्यायाधीश ने कहा कि अदालतों को अब इस बात से कोई सरोकार नहीं है कि इस तरह के अतिक्रमण किसके नाम से हो रहे हैं। मंदिर के खिलाफ दायर मूल मुकदमे में याचिकाकर्ता मंदिर से सटे जमीन के मालिक थे। चूंकि मंदिर ने उनकी संपत्ति के रास्ते को रोकते हुए निर्माण किया, इसलिए उन्होंने अदालत का दरवाजा खटखटाया था।
केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने बताया कि सरकार फर्जी वोटिंग को रोकने के लिए आधार को मतदाता सूची से जोड़ने पर विचार कर रही है। उन्होंने एक राष्ट्र एक मतदाता सूची पर भी जोर दिया। साथ ही कहा कि सरकार विदेशों में काम करने वाले भारतीयों को ऑनलाइन वोटिंग की सुविधा देने पर विचार कर रही है। चुनाव आयोग को सरकार से विदेश में काम करने वाले के लिए मतदान की सुविधा के लिए सुझाव मिला है, मगर इसके लिए सुरक्षा और पारदर्शिता सुनिश्चित करनी होगी। कानून मंत्री ने कहा कि पूरे देश में फर्जी मतदान रोकने के लिए सभी राज्यों एवं केंद्र शासित राज्यों के लिए केवल एक ही मतदाता सूची को लाने का विचार है। हमने निर्वाचन आयोग से इस संबंध में बात की है। पिछले दिनों मतदाता सूची को आधार के साथ लिंक करने का प्रावधान रखा गया है। यह अभी अनिवार्य नहीं, स्वैच्छिक है, लेकिन इससे फर्जी मतदान रुकने की संभावना है। आगे भी चुनाव सुधार के लिए जरूरी कदम उठाएंगे। एक देश एक मतदाता सूची हो, ऐसी सरकार की सोच है। देश में साफ सुथरी मतदान प्रणाली होनी चाहिए। कांग्रेस के मनीष तिवारी ने देश में कम मतदान होने पर चिंता जताते हुए मतदान प्रतिशत बढ़ाने के विषय पर सदन में विशेष चर्चा करने के सुझाव देते हुए मंत्री से पूछा था कि ईवीएम बनने के बाद उसका सोर्स कोड निर्वाचन आयोग के पास रहता है या ईवीएम मशीन निर्माता कंपनी के पास। उत्तर प्रदेश में केशव प्रसाद मौर्य को फिर उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। कौशाम्बी जिले की सिरातू सीट से मिली हार भी मौर्य की सियासी कद को कम नहीं कर सकी। उन्हें अपने दल की पल्लवी पटेल के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। मौर्य को पार्टी का अन्य पिछड़ा वर्ग का बड़ा चेहरा माना जाता है। सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि भाजपा नेतृत्व का एक हिस्सा मौर्य को दिल्ली लाना चाहता था, लेकिन उन्होंने इस पर सहमति नहीं जताई। 2024 के लोकसभा चुनाव में संभावना है कि समाजवादी पार्टी आक्रामक होकर गैर यादव वोट के लिए काम करेगी। ऐसे में भाजपा नेतृत्व को लगा कि मौर्य को अलग करना बड़ा जोखिम होगा। मौर्य काछी कुलवा शाक्य मौर्य सैनी माली ब्लॉक का नेतृत्व करते हैं। तत्कालीन मुख्यमंत्री राजनाथ सिंह गठित सोशल जस्टिस कमेटी की 2001 की रिपोर्ट बताती है कि ये समुदाय ओबीसी का 6.69% है। रिपोर्ट में यह भी अनुमान लगाया गया है कि आबादी में 43.13% लोग ओबीसी है। इनमें से आधे से ज्यादा ग्रामीण इलाकों में रहते हैं। कुर्मियों की तरफ से वोटों की कमी के चलते भाजपा परेशान है। समिति की रिपोर्ट के अनुसार यादव के बाद कुर्मी राज्य का दूसरा सबसे बड़ा ओबीसी समूह है। ऐसे में समुदाय के बीच सपा को मिले फायदे ने चिंताएं और बढ़ा दी है। चुनाव में सपा के कुर्मी विधायकों ने मौर्य समेत पार्टी के 3 विधायकों को हराया। इतना ही नहीं, पार्टी ने भाजपा की उन 7 सीटों पर भी सेंध मारी जहां से विधायकों को उतारा गया था। यही कारण कि मंथन के बाद भाजपा आलाकमान ने मौर्य को दूसरी पारी खेलने के लिए मैदान में उतार दिया।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Ukraine के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने रूस से बातचीत करने की अपील की है, लेकिन उन्होंने साफ कह दिया है कि यूक्रेन शांति के लिए अपने किसी भी क्षेत्र को छोड़ने के लिए सहमत नहीं होगा। वहीं अंटार्कटिका में पड़ रही भीषण गर्मी विनाशकारी साबित हो रही है। गर्मी की वजह से मध्य मार्च में लगभग दिल्ली के आकार का बर्फ का पहाड़ टूट गया है। तो चीन में पिछले 2 साल से लोग कोरोना वायरस की मार से बेहाल है और उन्हें इससे निजात मिलने की कोई उम्मीद नहीं दिख रही। कई शहरों में लॉकडाउन से लोग त्राहिमाम कर उठे हैं। इस बीच यमन के हूती विद्रोहियों ने सऊदी अरब के जेद्दा शहर के फार्मूला 1 स्पर्धा से पहले एक तेल डिपो पर हमला किया है। ये विद्रोहियों का अब तक का सबसे हाई प्रोफाइल हमला है। उधर पाकिस्तान में इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव की घड़ी करीब आ रही है। वहीं सत्तारूढ़ पार्टी पीटीआई से जुड़े 50 मंत्री अब राजनीतिक मोर्चे से लापता हो गए हैं। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने रूस से युद्ध को समाप्त करने के लिए फिर से बातचीत करने की अपील की है, लेकिन उन्होंने यह भी कहा कि यूक्रेन शांति के लिए अपने किसी भी क्षेत्र को छोड़ने के लिए सहमत नहीं होगा। जेलेंस्की राष्ट्र के नाम वीडियो संबोधन में रूसी जनरल स्टाफ के उप प्रमुख कर्नल जनरल सर्गेई रुडस्कोई को जवाब दे रहे थे। यूक्रेन पर रूस का हमला शुरू हुए एक महीना हो गया है। इस दौरान रूसी सेना ने यूक्रेन के अस्पतालों, एम्बुलेंस, चिकित्सकों, मरीजों और यहां तक कि नवजात शिशुओं पर भी हमले किए हैं। हर नए हमले के साथ रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, उनके जनरल और क्रेमलिन के शीर्ष सलाहकारों के खिलाफ युद्ध अपराधों के मुकदमे के लिए मांग तेज होती जा रही है। इन्हें दोषी ठहराने के लिए अभियोजकों को यह दिखाना होगा कि हमले महज दुर्घटना या इससे हुई क्षति नहीं है। रूस के सैन्य जनरल स्टाफ के उप प्रमुख ने स्वीकार किया है कि यूक्रेन में 1351 रूसी सैनिक मारे गए हैं। कर्नल जनरल सर्गेई रुडस्कोई ने कहा कि 3825 रूसी सैनिक घायल हुए हैं। उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो ने भी अनुमान लगाया है कि यूक्रेन में 4 सप्ताह के युद्ध के दौरान 7000 से 15,000 रूसी सैनिक मारे गए हैं। रूसी आंकड़े में पूर्वी यूक्रेन में लड़ रहे रूस समर्थित अलगाववादियों को शामिल नहीं किया गया है। जेलेंस्की ने भी उल्लेख किया कि रूसी सेना ने हजारों सैनिकों को खो दिया है, लेकिन अब भी वह कीव या खार्किव पर कब्जा करने में सक्षम नहीं है।
धरती के ध्रुवीय इलाके अंटार्कटिका में पड़ रही भीषण गर्मी विनाशकारी साबित हो रही है। गर्मी की वजह से मध्य मार्च में लगभग दिल्ली के आकार का बर्फ पहाड़ टूट गया। इस बर्फ के टुकड़े का नाम कोंगर आइस सेल्फ है और यह 1200 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। बताया जा रहा है कि बर्फ का यह विशाल टुकड़ा 15 मार्च को अंटार्कटिका से अलग हुआ। इस दौरान वहां पर तापमान बढ़कर -12 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था, जो सामान्य से 40 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा था। यह बर्फ का टुकड़ा ऐसे समय पर टूटा है जब अंटार्कटिका में पहली बार इस साल सबसे कम बर्फ का प्रसार हुआ है। इस इलाके में समुद्र को बर्फ ढके रहती है। इस तरह के बर्फ के टुकड़े बर्फ को पिघलकर समुद्र में जाने से रोकते हैं। अगर ये टुकड़े न हो तो बर्फ पिघलकर सीधे समुद्र में चली जाएगी और उसका जलस्तर लगातार बढ़ने लगेगा। इससे धरती के निचले इलाकों में पानी भर जाएगा। दरअसल अंटार्कटिका में बर्फ के रूप में इतना ज़्यादा पानी जमा है जिसके पिघलने से दुनिया भर में समुद्र का जलस्तर करीब 200 फीट तक बढ़ सकता है। वहीं नेचर पत्रिका के मुताबिक वर्ष 1880 के बाद समुद्र के इस जलस्तर में औसतन 9 इंच की बढ़ोतरी हुई है। इनमें से 1/3 पानी ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका की बर्फ पिघलने से आया है। ब्रिटिश समुद्र विज्ञानी रॉब लॉल्टर ने कहा है कि मैं नहीं समझता हूँ कि जब से हम सैटेलाइट डेटा का परीक्षण कर रहे हैं तब से लेकर अब तक पूर्वी अंटार्कटिका से इतना बड़ा बर्फ का टुकड़ा पहले कभी टूटा था। अंटार्कटिका धरती पर सबसे ठंडा और सबसे बर्फीला स्थान है जो अब भीषण गर्मी का सामना कर रहा है। वुहान में महामारी की शुरुआत के बाद चीन में पिछले 2 साल से लोग कोरोना वायरस की मार से बेहाल है और इन्हें इससे निजात मिलने की कोई उम्मीद नहीं दिख रही है। चीन ने कोरोना वायरस को मात देने के लिए दुनिया में सबसे सख्त कही जाने वाली जीरो कोविड नीति को लागू कर रखा है। इसके अलावा चीन ने सीमा पर कड़े प्रतिबंध लगा रखे हैं, डिजिटल ट्रैकिंग कर रही है और बड़े पैमाने पर टेस्टिंग की है। इससे दुनिया जब इस महामारी की चपेट में थी तब चीन बचा हुआ था, लेकिन ताज़ा प्रकोप को वह कंट्रोल करने में खुद को असमर्थ पा रहा है। देश के करोड़ों लोग लॉकडाउन में है। हालत यह है कि अरबों लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने का दावा करने वाले चीन का यह टीका भी फेल साबित हो रहा है। यही वजह है कि चीन की जनता अब ऑनलाइन अपना गुस्सा निकाल रही है। यही नहीं, चीन की जीरो कोविड नीति पर भी पहली बार बड़े पैमाने पर सवाल उठ रहे हैं। चीन के टेक हब कहे जाने वाले शेंजेन शहर में लोगों ने बड़े पैमाने पर प्रदर्शन किया। ये लोग शहर में लंबे समय से लगे लॉकडाउन का विरोध कर रहे थे। कुछ दिन पहले गुआंगझाऊ शहर से भी एक वीडियो सामने आया था जिसमें हजारों की तादाद में लोग लॉकडाउन से निकलने का प्रयास कर रहे थे। पिछले 2 साल में चीन में इस तरह के प्रदर्शन को अपने आप में दुर्लभ घटना के रूप में देखा जा रहा है। इस बीच दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामले बढ़कर 47.86 करोड़ हो गए हैं। इस महामारी से अब तक कुल 61.1 लाख से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है।
यमन के हूती विद्रोहियों ने सऊदी अरब के जिद्दा शहर में फार्मूला 1 स्पर्धा से पहले एक तेल डिपो पर हमला किया है। यह विद्रोहियों का अब तक का सबसे हाई प्रोफाइल हमला है। हालांकि सऊदी अरब प्राधिकारियों ने संकल्प जताया कि आगामी फार्मूला 1 स्पर्धा निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होगी। हमले में उसी तेल डिपो को निशाना बनाया गया है जिस पर हाल के दिनों में हूती विद्रोहियों ने हमला किया था। हमले में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। सऊदी अरब ऑयल को, जिसे सऊदी अरामको के नाम से भी जाना जाता है, उसने अभी इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है। सऊदी अरब के प्राधिकारियों ने माना कि एक शत्रुतापूर्ण अभियान में जिद्दा के तेल डिपो को निशाना बनाया गया। उन्होंने हमले में इस्तेमाल किए गए हथियार की जानकारी नहीं दी। बता दें कि यमन में सऊदी अरब ईरान समर्थित हूती विद्रोहियों से लड़ने वाले गठबंधन का नेतृत्व कर रहा है। इन विद्रोहियों ने सितंबर 2014 में यमन की राजधानी सना पर कब्जा जमा लिया था। सऊदी अरब की अगुवाई वाले गठबंधन के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल तुर्की अल मालकी ने कहा कि आग में 2 टैंक क्षतिग्रस्त हो गए हैं। इस शत्रुतापूर्ण कार्रवाई में तेल केंद्रों को निशाना बनाया गया और इसका मकसद ऊर्जा सुरक्षा एवं वैश्विक अर्थव्यवस्था की रीढ़ को कमजोर करना है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने ट्विटर पर इस हमले की निंदा की है। पाकिस्तान में सरकार बचाने के लिए जद्दोजहद कर रहे प्रधानमंत्री इमरान खान के लिए न केवल सहयोगी दल समस्या बने हुए हैं, बल्कि खुद उनके मंत्री भी अब संकट की इस घड़ी में उनका साथ नहीं दे रहे हैं। इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव की घड़ी करीब आ रही है। वहीं सत्तारूढ़ पार्टी पीटीआई से जुड़े 50 मंत्री अब राजनीतिक मोर्चे से लापता हो गए हैं। ये सभी मंत्री इमरान खान की कैबिनेट और पीटीआई की प्रांतीय सरकारों से जुड़े हुए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 50 संघीय और प्रांतीय विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव लाने के बाद से दिखाई नहीं दिए हैं। इनमें से 25 संघीय प्रांतीय सरकारों के सलाहकार और विशेष सहायक है। इसके अलावा 4 राज्य मंत्री और 4 सलाहकार है। यह ताज़ा घटनाक्रम ऐसे समय पर हुआ है जब सत्तारूढ़ पार्टी के कई मंत्रियों ने चुप्पी साध रखी है, जिससे अटकलों का बाजार गर्म हो गया है। माना जा रहा है कि ये पाकिस्तानी मंत्री अपने पत्ते खोलने के लिए सही समय का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि कई ऐसे मंत्री हैं जो खुलकर इमरान खान का समर्थन कर रहे हैं और उनका पक्ष लगातार रख रहे हैं। इनमें विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी, सूचना मंत्री फवाद चौधरी, रक्षा मंत्री परवेज खटक और गृह मंत्री शेख रशीद शामिल है। इस बीच इमरान खान के खिलाफ संयुक्त विपक्ष द्वारा दायर अविश्वास प्रस्ताव पर विचार विमर्श के लिए पाकिस्तान नेशनल असेंबली का बहुप्रतीक्षित सत्र 28 मार्च तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। विपक्ष ने 8 मार्च को प्रधानमंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत किया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, nagpur. कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।